बूर्णिंग गाइज कैसे हैं आप सब लोग वास्ता करते हैं आप फिट एंड फाइन होंगे मैं हूं मीतु राठोर और आप देख रहे हैं रिषेब भाई मीतु और अभी हो रहा है सुबए के साथ और यह है मेरी मौर्णिंग ड्रिंग का टाइम और मौर्णिंग में आज सब में अभी ले लूँगी और साथ में गुन-गुना पानी हो गया मेरा पानी और एक आप कमेंट अप्रे पील करके हाया करें हां पील कर लेना चाहिए लेकिन मुझे ऐसे भी पसंद है और आप ऐसे खा सकतो है ऐसे इस इसे कोई नुकसान नहीं है और यह जो मैं ऐसे ही खा रही हो ने ये मैं है। आल्रेडी गूगल वरावाफ on search करके उसके बाद खा लेती ह। खाने चाहिए मुझे खाने जाहिए नहीं खाने चाहिए रहा है मुझे आछे लगते हैं तो बहुते हुद्अ कि अजय्ग आयों लोगों के खाया करें तो मैं पील कर लेती तोड़ा सा लेट हो गई उसके बाद मुझे टाइम नहीं मिला अपना ब्रेकफास्ट बनाने का तो मैं स्कूल में एपल लेकर आई थी तो वही मैंने लगवक दस बजे कर लिया था जिससे कि यह हुआ कि मुझे भूक भी नहीं लगी और मेरा ब्रेकफास्ट भी हो गया मिड सब्जी है तो सबसे पहले हमने सरसों की बिजया को अच्छे से दो के काट के रफली और चॉप कर लिया था और उसमें हमने डाला ग्रीन चली थोड़ा सा नमक धनिया पाउडर रैड चली पाउडर हल्दी यह सब डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें आदा कप अब थोड़ा सा पानी डाल दें और पकने के लिए रख यह थोड़ी देवर हम देखें भी सिंगे और देखेंगे फज्वास इस से त्रिके से घ्ड़ां के तु डाला है लेसन, लाल मिर्च, सूखा धनिया और हींग और इसका तड़का बहुत अच्छा लगता है और इसमें हम अपना जो बुझिया था जो हमने पकाया था सरसों का वो इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और खूब होनेंगे जिससे कि ये सबजी बह कितनी भी सबजी है मेरी फेवरेटिस हैं जो मैंने लिया था अच्छा निए लिएं कि इतनी बुजीया उखती है आप मैंने स्प्रिंग अलियन की बुझिया लिये थोड़ी थोड़ी सी ये मैंना मुझे टोटल हंडराट ग्राम ले ती तो मैंने 50 गौरम का तो ये बनाया वाहर के, तो मैं वह करेंगी तो इसलिए मैं पहले से अपना ये लुट कर लेती हूं, थोड़ी दिर आराम कर लेती हैं उसके बाद हम मैं आप से मिलती हो, साम को जो भी लूगी तक कि लिए भाई भाई टेक गया है अभी हो रहा है साम के लगबक साड़े पांच और मेरे चाय का टाइम हो गया है और तो मैंने ये चाय ली है और साथ में मैं कुछ सामाल लेकर आई थी जासा कि मैंने आपको बताया था कि मुझे जाना है थोड़ा सामाल लेने तो मैं चली गई थी और अभी आई हूं तो मैं काफी लाई में पर एक साथ नहीं दिखाऊंगी कुछ अभी दिखा देती हूँ और कुछ सांग को दिखा मुगी तो मैं लाई हूँ यह कॉफी मग लाई थी तो इसमें मैं ते ले लिए तो यह पहला जो है वव इस तरीके से है अगर आपको दिख रहा हुए यह पूरा यह में स्टूर 99 से लेकर आई हूं और इसमें भी ऐसे गोल्डन वह लगा हुआ है बागी का यह बहुत अच्छे टच में है इसका जो पेश्टल कलर बहुत ही प्यारा है साथ में पहले मेरे पास एक ऐसा मग था जार था जो की तूट गया वाला गरम पानी डालने की वज़े यह टीए बागा खेशर तो एक में यह वाला लेकर आई हूं साथ में में दो यह एक यह बहुत अच्छे है और अच्छी बहुत अच्छी क्वालिटी है जैसे कभी आप खीर बनाते हैं या पेर चाप इसमें सैट करना चाते रासमलाई बना के तो यह देखने है अगर आप नीष we P सème हैं रहे हुदिव नहीं कुछ भी नहीं हम पुए कि पी तो त सब हुनिवी प्रूड़ा प्रूट्स लोगी तो दिखाँगे मैंने कौन सा fruit लिया हैं फिर हम लेंगे Sam को तब तक के लिए bye bye and take care अभी हो रहा है साम की लगबग साघी साफ और यह हमारे टिनर काटाइप और दिनर मैं मैंने लिया है मिक्स वैज बुलाओ जो की यह चावल जो मैंने रॉल लिये हैं वो से लेए this one是我 40g raw petaste यदे यि अदाने मैंने टाना मैंने सब्सक्राइट जान है जार हे ने घरी मेरी ओध्मुद yüzden कहें जडा है ने सब्सक्राइज परने चले जारे के ना यूद्ध तो चलो सब्सक्रेस चली है वे लिए ग्रीन वेज़ से भरा हुआ है तो डिनर में भी ले रही हूं और साथ ही मैंने बोलाता है कि दिन में मैंने कुछ सामान मंगाया है और मीजों से भी मैंने एक दूचीज़ा और करी आया है सायद कल की आप परसो की वीडियो में आ जाए क्योंकि यह को जाया मेरा तक करती थी तो जौब के साथ पर इतना होनी पा रहाता तो मैंने सोचा कि इससे अच्छा की मार्टिफीशे ले लूँ कुछ सोपी से ले लूँ मैंने मंगाया है और कुछ लेकर भी आऊंगी तो सबसे प्लांट यह है बहुत ही सुंदर प्लांट है दूर से बहुत प्यारा प्लांट यह था देखिए इसका जो सेड है और जो इसमें बिल्कुल रियल लग रहे हैं एक दूसरा प्लांट यह है और तीसरा प्लांट इस तरीके से है थोड़ा छोटा यह भी बहुत प्यारा है यह फेक नहीं लग रहे थे दूर से बुल्कुल आप भी देखोंगे तो आप फेक नहीं लगेंगे बहुत प्यारे लग रहे हैं यह सारे प्लांट और इनकी में बॉस्ट भी बताती चलती हूं साथ की साथ और आप लीव नहीं करेंगे मैं स्टोर 99 में गई थी तो मैंने वहां पर भी देखे थे बट मैं पहले वहां पर गई और उसके बाद किए बुदधक्त मारकेट में डिवाली की वजये से भॉस सारे प्लांट पगईर्था लगाईूअ हे लोगों ने यह मुझे मिला बं क्यों ने इतकी यह मुझे मिला अगर किना प्यारी यह है पैंडय से लिए बहुत अच्छा लुंक की मिला स्टैंटको यह मुझे बन कि यह सारे पेखे निए सारे नाइटीनाइन इस्टोर में देखे जां पर बहुत ही जाद महाँईगी जीज थी थी लए प्लांट्स में बहुत महाँँए थी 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 आईटम्स बहुत अच्छी थी टी थी थी तो अघ्टिने रे इन ह मैं ले सकती थी यह दू यह शाट डेंगा एकसाद तो अधाने नहीं लिया और प्रोब्लम भी होते लाने करी सामाँए टोटना जाए तो मग्स लेकर और जो मैं तुछ और भी लेकर आँगी तो यह वाला बहुत अच्छ लगा यह 150 का है और यह वाला प्लांट भी बन फिप्टी का है जो कि ऑनलाइन भी मैंने यह वाले और यह वाले देखे थे जो कि बहुत महीं थे 300-300-400 तक थे और वहां पर यह मुझे बहुत प्यारा है यह ब कि अच्छ लोकल मार्केट में यह जरूर ले लीजी क्योंकि यह ओनलाइन या फिर मॉल में बहुत ज्यादा महागी होती है और जो चीज आपको पता है कि बहार मिल जाएंगी उन्हें मॉल बगार से ना खरीदें और जो चीज आपको बहार उतनी अच्छी उतनी अच्छी बहुत अच्छी रेट में मिल गई थी बुलकुल वाइट है इसमें कोई भी डिजाइन नी बनाऊगा जबकि मेरी जो प्लेट से इसमें इस टाइप कर दिजाइन बनाऊगा है यह उसी की काटोरी है तो यह मुझे सिर्फ 65 की मिली जो कि मुझे बिश्राष ही नही नही नह बहुत ही ज़्यादा पेवर्ट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद रहे तो भी ज़्या पूर में जारा खकर देख को जब जहादा क्यों हुं एक यह नहीं देती हidents तो गयल में इन्ट्रेश्स की साथ नहीं देखते हैं तो प्लीज आपको मेरी फके चलन निस प्संद्रा का किने नहिता है दिन नहीं के साफंगा है क्योंकि जब आप उसी को क्लिक करें गोंगी तो जोवी वीडियो आएंगी तो सब से पहले अपको ऊप्र निजयेंग able को गारेशी हाइब की थो घ्री दिन आपना और नहीं जोडल की। कभी कुछ कभी कुछ तो उन सब को भी निप्टाते निप्टाते अपनी लाइफ इस्टाइल को अच्छा तो रख नहीं है तो चलिए गाइस आप बिलते हैं कर बाइबाय और टेक एंग